दोस्तों, अगर आप stocks market में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो कंपनी ऐसी होनी चाहिए जिसके fundamentals और बिजनेस सेगमेंट स्ट्रांग हो, तो कंपनी आपको फ्यूचर में बेहतर रिटर्न दे सकती है। तो बात करते हैं ऐसे ही स्ट्रॉन्ग fundamentals वाले स्टॉक्स के बारे में, और आज बात करेंगे हम Sharda Cropchem के बारे में। ये company agrochemicals, non agrochemicals जैसे conveyor belt, rubber belt, dye, company के पास पच्चीस सौ तैंतालीस एग्रोकेमिकल्स रजिस्ट्रेशन है और ग्यारह सौ अट्ठाईस एप्लीकेशन रजिस्टर्ड हैं ग्लोबली, जबकि हर साल पचास से सौ रजिस्ट्रेशन कराती है ये कंपनी। और अगर मैं इसके रेवेन्यू के बारे में बात करता हूँ तो ये अस्सी परसेंट रेवेन्यू एग्रोकेमिकल से, पचास परसेंट रेवेन्यू हर्बिसाइड से और सत्ताईस परसेंट रेवेन्यू फंगीसाइड से, जबकि तेईस परसेंट रेवेन्यू इंसेक्टिसाइड डिवीजन से करती है। तो जानते हैं हम इसके fundamentals के बारे में। कंपनी का मार्केट कैप है five thousand four hundred two crore का, जबकि स्टॉक का पीई है फिफ्टीन पॉइंट फाइव और return of capital employed twenty five point six percent है। डिविडेंड यील्ड ये zero point eight four percent दे रही है और इंडस्ट्री का पीई ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर है। और बात करें इसके वन ईयर्स के रिटर्न्स के बारे में तो सेवेंटी थ्री परसेंट तक का रिटर्न दिया है और करंट प्राइस इसकी फाइव हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ चल रही है। रिटर्न ऑफ इक्विटी नाइनटीन पॉइंट एट है, डेट टू इक्विटी जीरो पॉइंट जीरो टू है, एक तरह की डेट फ्री कंपनी है। और सेल्स ग्रोथ इसका बहुत है फोर्टी नाइन पॉइंट फोर परसेंट और नेट प्रॉफिट है इसके पास थ्री हंड्रेड फोर्टी नाइन करोड़ की नेट प्रॉफिट है, जो कि बहुत अच्छी है। और हाई लो के बारे में बात करें तो टू हंड्रेड एटी सिक्स लो था और हाई गया था सेवन हंड्रेड सिक्सटी नाइन। प्रोमोटर की होल्डिंग सेवेंटी फोर पॉइंट एट परसेंट है और प्रॉफिट ग्रोथ इसमें थर्टी एट पॉइंट वन परसेंट है और ग्रोथ फैक्टर इसमें फाइव परसेंट है। तो ये थे इसके fundamentals जो कि बहुत ही अच्छे स्ट्रॉन्ग्स हैं। बात करते हैं इसके प्रोस और कॉन्स के बारे में तो company has reduced dividend, company almost debt free, company expected to good quarter और company has been maintain healthy dividend pay out nineteen point zero three और company median sales growth seventeen point zero five last ten years और कंपनी के जो डिविडेंड डे हैं वो थोड़े हाई हुए हैं। तो ये थे इसके प्रोस और कॉन्स। इस कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में देखते हैं तो मार्च दो हज़ार ग्यारह में इसकी जो सेल्स हुई थी वो चार सौ बयालीस करोड़ की हुई थी, जो मार्च दो हज़ार बाईस में बढ़कर हो गई तीन हज़ार पाँच सौ अस्सी करोड़। ऑपरेटिंग प्रॉफिट अस्सी करोड़ थी, जो अभी है छः सौ तिरासी करोड़ और नेट प्रॉफिट फोर्टी वन करोड़ थी, बढ़कर हो गया थ्री हंड्रेड फोर्टी नाइन करोड़। और डिविडेंड यील्ड नहीं दे रही है, E P S twenty two point nine six था, अभी ये थर्टी एट पॉइंट सेवन वन। और compound sales growth last three years थी ट्वेंटी वन परसेंट, अभी है forty nine percent. Compound profit growth nineteen percent था, जो बढ़कर हो गया थर्टी एट परसेंट। और स्टॉक का C A G R twenty four percent बढ़कर हो गया सेवेंटी थ्री परसेंट और रिटर्न ऑन इक्विटी सेवनटीन परसेंट से बढ़कर हो गया ट्वेंटी परसेंट। तो कंपनी ने बहुत ही ज़्यादा अच्छा ग्रोथ किया है प्रॉफिट में भी और सेल्स में भी, और स्टॉक के सी ए जी आर में बहुत ज़्यादा है।
तो ये थे इसके प्रॉफिट एंड लॉस। तो इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट के हिसाब से देखा है तो इंट्रिंसिक वैल्यू के हिसाब से काफ़ी अच्छा स्टॉक्स है। रिटर्न ऑफ इक्विटी एफडी के वर्सेस बहुत अच्छी है, डिविडेंड यील्ड भी दे रही है, एंट्री पॉइंट भी सही है, ओवरबॉट जोन में कोई भी ईएसएम और जीएसएम में लिस्टेड नहीं है और 100% सजेस्ट किया है इस स्टॉक्स को ख़रीदने के लिए। कंपनी एमसी एसेंशियल में 81% तक पास की गई है। तो यहाँ पर आप इसके रिटर्न्स देख सकते हो कितने अच्छे हैं। थ्री मंथ में सेवन परसेंट, सिक्स मंथ में सेवेंटी सिक्स, वन ईयर के seventy one, five years twenty two, three years के अंदर नाइन्टी वन, टू ईयर्स के अंदर बहुत अच्छे हैं वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स परसेंट। तो फाइनेंशियली ओवरव्यू के बारे में देख लेते हैं और ये एनुअली है। तो रेवेन्यू जो 2018 में था 1713 करोड़ का था, जो अभी बढ़कर हो गया है 3579 करोड़ का। और नेट प्रॉफिट की बात की जाए तो वन वन नाइन्टी करोड़ से ये 349 करोड़ पहुंच गई है। और ईपीएस की बात की जाए तो 21.15 से बढ़कर 38.71 और डेट टू इक्विटी इसकी कम हुई है, यानी कि कर्ज कम हुआ है। और रिटर्न ऑफ इक्विटी की बात की जाए तो 16.81 से लेकर ये 18.26 बढ़ा है। तो कंपनी ने बहुत ही अच्छे रिजल्ट दिए हैं, रेवेन्यू बहुत बढ़ा है, प्रॉफिट भी बहुत अच्छा है। तो अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thank you so much video देखने के लिए।